दोस्तो घरेलू उप्चार और सुकी जीवन चैनल पर आपका हर्दिक स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कमर दर्द के कुछ घरेलू उपए दोस्तो ये एक ऐसन उसका है जिसके इस्तिमाल से आप कमर के दर्द से चुटकारा पा सकते हैं और वो भी बहुत ही आसानी से और आयरविदिक तरीके से दोस्तो कमर दर्द की समस्या बुजर्ग और मद्धे आयू वाले लोगों में देखी जाती थी लेकिन अब युवाओं में भी इसका असर देखने लगा है कमर में दर्द के कुछ लक्षन जैसे कमर का कमर या कूलों के आसपास दर्द रेड़ की हड़ी का लचीला पन खो जाना और सोने में तकलीफ महसूस होना आदी देखने को मिलते हैं पीट में दर्द कई कारणों की वज़े से हो सकता है जैसे मास पेशियों में तनाव अनुचित आहार शारिरिक गतिवी दियों में कमी या एक्सेसाइस ना करना या गठिया की वज़े से अत्यधिक सारिरिक कारिय की वज़े से या सही डंग से ना बैठने की कारण या कुछ प्राकर्तिक उप्चार हम आपको बताया देते हैं जिसके वज़े से जिसके इस्तिमाल से आप इस दर्द से कमर के दर्द से छुटकार पा सकते हैं इसमें हम आपको बताने वाले हैं कि अद्रक का इस्तिमाल किस तरह से करना है अदरक कमर के दर्द के लिए और सुजन सरीर में कहीं भी हो उसको हटाने के लिए बहुत अच्छा काम करती है अदरक उल्टी के लिए तो उपियोगी होती है उल्टी आने पर भी इसका प्योग किया जाता है लेकिन कमर दर्द के लिए भी यह बहुत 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 जाद लाब दायक है अद्रक सुजन रोधी गुन होते हैं इसके अंदर जो कमर के दर्द से राहत दिलाने में बहुत मदद करते है दोस्तो इसको तीन तरीके से इस्तिमाल कर सकते हैं अद्रक को यदि आपकी कमर में दर्द या जोड़ो में कहीं भी दर्द है उसके लिए पहला तरीका सबसे पहले आप थोड़ी सी हद्रक लें और उसको बारीक ग्राइंडर में डाल कर पेस्ट बना लें और उस पेस्ट को जहां पर भी आपके दर्द है उसको महाँ पर हलके हाथ से 40 करें 2-3 मिनिट और सूखने तक के लिए उसको लगा रहने दें छोड़ दें उसको और सूखने के बाद उसको महाँ से दोलें पानी से ताजी पानी से दोलें और उसके उपर फिर आप नील गिरी का तेल लगाएं इससे आपके दर्द में बहुत ज़्यादा फायदा होगा यह बहुत अच्छा एक कारगर उपाय है दूसरा तरीका चार से छे ताजा अद रख के पतले टुकडे काट लें और उसे एक कप पानी में डाल कर आज पर रख दें गरम होने के लिए दस से पंदरे मिनट तक इसे गरम होने दें उसके बाद इसको उतार ले ठंडा हो जाए जब इसको चान ले और चानने के बाद इसमें थोड़ा सा सहद मिलाएं एक या दो चमच और चाय की तरह इसको फिर पियें दिन में तीन से तीन बारा आप पिर सकते हैं इससे आपको सरीर में जहां में कहीं दर्द है जोडो में दर्द है, कमर की, कमर में दर्द है इससे आप बहुत ज़ाद राहत मिलेगी तीसरा तरीका इसके अलावा एक हरबल चाय भी बना सकते हैं हरबल चाय में आपको चाहिए काली मिर्च आधा चम्मच ले और आधा चम्मच लोंग और एक चम्मच पानी में इन तीनों चीज़ों को मिलाएं थोड़ा सा उबालें इसको फिक्षान कर इसकी मिसरन को और चाय के तरह पिहें ये तीन तरीके हैं अधरक को इस्तिमाल करने के दर्द के लिए दोस्तों ये तीनों नुसके आपके लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मंद है इन तीनों में से जो भी आपको नुसका पसंद आए जो भी आप मना सकते हैं आसानी से उसको इस्तिमाल कर लें दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही हम जल्दी फिर हाजिर होंगे कुछ नई मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ तब तक आप भाजते रहें मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लेजिए ताकि हमारे इन वीडियो से मिल सकें सबसे पहले